हेलो दोस्तो स्वागत है आप सभी का तो दोस्तो अगर आप वाटसप के चैट पर्मनेटली डिलिट करना चालते हैं तो आप कैसे कर सकते हैं तो उसी के बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूँ अगर दोस्तों आप WhatsApp के चैट डिलिट करते हैं और फिर से रिकावर हो जाते हैं तो आप permanently चैट को डिलिट कैसे कर सकते हैं तो दोस्तों मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूँ जिससे कि आप जो WhatsApp के चैट है उनको अगर आप डिलिट करते हैं तो वो पर्मनेट डिलिट हो जाएंगे और फिर से रिकॉर भी नहीं हो पाएंगे तो वीडियो बहुत आसान और सिंपल होने वाला है तो बने रही वीडियो में एंटर तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं तो चलिए मैं आपको बैक करके दिखाता हूँ आप WhatsApp के चैट पर्मनेटली डिलिट कैसे कर सकते हैं तो आपको यहाँ पर बैक आ जाना है उसके बाद आपको यहाँ पर WhatsApp को ओपन करना है तो जैसे आप WhatsApp को ओपन करोगे अब यहाँ पर आपको ऊपर थी डोट में क्लिक करना है थी डोट में आने के बाद आपको उप्सन मिलेगा सेटिंग का तो आपको सेटिंग में चले जाना है तो सेटिंग में आने के बाद अब दोस्तों यहाँ पर आप स्क्रोल करेंगे और यहाँ पर आपको उपसन मिलेगा चैट का तो आपको इसमें क्लिक कर देना है तो जैसे आप इसमें क्लिक करोगे तो आपको सबसे नीचे की तरफ एक उपसन मिलेगा चैट हिस्टरी तो आपको इसमें क्लिक कर देना है और जैसे ही आप इसमें क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको चार ओप्सन मिलेंगे Export Chat, Archive All Chats, Clear All Chats और Delete All Chats तो आपको चार ओप्सन मिलेंगे अब आपको WhatsApp के Permanently Chat डिलिट करना है लेकिन यहाँ से वो Permanently Delete नहीं होगे उनको आप दोबारे से चाहे रिकवर कर सकते हैं तो चलिए Permanently इनको डिलिट कैसे करना है उसके बारे मैं आपको बता देता हूँ तो दोस्तों यहाँ से जो हमने WhatsApp की Chat डिलिट की है वो यहाँ से Permanently Delete हो चुकी है लेकिन वो अभी भी हमारे Chat बैकप में अविलबल है तो यहाँ पर Permanently Chat डिलिट करने के लिए हम यहाँ बैक करेंगे बैक करने के बाद आपको यहाँ पर Option मिलेगा Chat बैकप का तो आपको इसमें क्लिक कर देना है और जैसे आप Chat बैकप में क्लिक करोगे तो यहाँ पर नीचे की तरफ आपको Option मिलेगा बैकप to Google Drive और Google Account तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी Gmail ID यहाँ पर Select है और यहाँ पर जो बैकप to Google Drive वाला Option है तो यहाँ पर Daily Select है तो यहाँ पर जो WhatsApp है वो हमारे बैकप को Google Drive में Save करते रहता है तो आपको बैकप to Google Drive में क्लिक करना है तो जैसे आप इसमें क्लिक करोगे आपको आपर Select कर देना है Never और जैसे आप यहाँ पर Never Select कर लोगे उसके बाद आपको आपर पूरा बैक आ जाना है आपको home screen में आ जाना है home screen में आने के बाद आपको आपर google drive को open कर लेना है तो चलिए हम google drive को open कर लेते हैं तो जिसे ही आप google drive को open कर लोगे उसके बाद आपको उपर की side में 3 line में click करना है 3 line में click करने के बाद और उसके बाद आपको option मिलेगा backup का तो दोस्तो आपको backup वाले option में क्लिक करना है तो जैसे आप इसमें क्लिक करोगे और उसके बाद यहाँ पर आपको mobile number दिखाई देगा और यहाँ पर आपको date दिखाई देगी जिस date में आपने backup लिया है अब दोस्तो यहाँ पर आपको three dot मिलेंगे तो आपको three dot में क्लिक करना है और यहाँ पर आपको option मिलेगा delete backup का तो आपको delete backup वाले option में क्लिक करना है तो जिसे आप क्लिक करोगे तो आपको delete वाला option आ जाएगा आपको delete कर देना है तो इस तरह किसा आप जो what's up की chat है उनको permanently delete कर पाओगे तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए आपका पुर्पुर्श सुक्रिया